हेलो नमस्कार दोस्तों, मैं RB Singh RBG tech channel में आपका स्वागत है। तो दोस्तों आज हम रिपेयर करने वाले हैं premium make M S B three zero three geared motor, जो कि प्रीमियम की एम एस सीरीज़ की गियर मोटर है, जिसका माउंटिंग फुट माउंटिंग है और ये गियर मोटर थ्री स्टेज का है और इसका रेशियो जो है वो चालीस अनुपात एक का है। तो इस गियर मोटर को हम डिसमेंटल करेंगे और इसके सारे bearings रिप्लेसमेंट होंगे, साथ ही इसका सेकेंड रिडक्शन पिनियन और उसका व्हील तथा आउटपुट शाफ्ट भी रिप्लेसमेंट होगा। तो दोस्तों premium make M S B three zero three gear box की Overhauling का कंप्लीट वीडियो देखने के लिए वीडियो में अंत तक हमारे साथ बने रहें। तो चलिए दोस्तों, सबसे पहले गियर बॉक्स को डिसमेंटल करते हैं। तो सबसे पहले इसका आउटपुट शाफ्ट का जो फ्लेंज है इसको खोलना होगा, जिसमें हमारे सिक्स एम एम के एलन बोल्ट लगे हैं और इन बोल्टों को खोल करके हम इसका फ्लेंज बाहर निकाल लेंगे। उसके बाद हमारी आउटपुट शाफ्ट निकल जाएगी। इसके बाद हम इनपुट एडाप्टर खोल लेंगे, इसमें भी सिक्स एम एम के बोल्ट लगे हुए हैं, इनको एलन बोल्ट को खोल लेंगे और ये एडाप्टर हमारा बाहर निकल जाएगा। जैसा कि दोस्तों इनपुट एडाप्टर और आउटपुट शाफ्ट निकल चुकी है और इस गियर बॉक्स के जो इनपुट में हॉलो शाफ्ट लगी हुई है, इनपुट शाफ्ट, उसमें काफ़ी प्ले आ गया है, जैसा कि आप देख सकते हैं। इनपुट शाफ्ट में एक्सेस प्ले होने का मतलब होता है इसके जो bearings हैं उसमें क्लियरेंस बढ़ गया है। और इनपुट एडाप्टर को डिसमेंटल करने के लिए इस पे लगा हुआ जो गियर रहता है उसको सबसे पहले निकालना होता है और ये गियर निकालने से पहले इसके ऊपर लगा हुआ लॉक निकाल देते हैं। उसके बाद इसको प्रेस मशीन की मदद से प्रेस कर देते हैं और गियर हमारा बाहर निकल जाता है। और इस गियर के नीचे लगा रहता है बेरिंग का लॉक यानी सर्क्लिप। सर्क्लिप को हम सर्क्लिप प्लायर की मदद से बाहर निकाल लेंगे। उसके बाद में हम उसके बाद हम इनपुट शाफ्ट को मोटर साइड से प्रेस करेंगे, हमारा बेरिंग और इनपुट शाफ्ट दोनों बाहर निकल आएंगे। इस गियर बॉक्स का इनपुट एडाप्टर जितना डिसमेंटल करने में ट्रिकी है उतना ही इसका आउटपुट शाफ्ट निकालने में इजी है। आउटपुट शाफ्ट पे लगे हुए दोनों बेरिंग उसके एंड की साइड में निकल जाएंगे, यानी बड़ा वाला बेरिंग उस साइड में निकल जाएगा और छोटा वाला इस साइड में, और गियर भी हमारा इसी साइड में निकलेगा, यानी जो आउटपुट व्हील है वो हमारा छोटी वाली बेरिंग की साइड में निकलता है। और इसके अलावा जो बचे हुए सेकंड रिडक्शन पिनियन शाफ्ट और फाइनल रिडक्शन पिनियन शाफ्ट को हम इसके लॉक निकाल करके पिनियन को प्रेस करते हैं, पिनियन बेरिंग के साथ बाहर आ जाता है, व्हील वहीं पे छूट जाता है। फाइनल रिडक्शन और सेकंड रिडक्शन शाफ्ट को निकालने के लिए हमको इसके ऊपर लगे हुए गियर को निकालना पड़ता है, तभी ये पिनियन शाफ्ट बाहर निकल पाती हैं। चलिए दोस्तों, गियर मोटर के असेंबली का कार्य स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम डालेंगे इसमें final reduction pinion shaft. Final reduction pinion shaft का आउटर रेस यानी जो उस पर बेरिंग लगी है उसका आउटर रेस हम ऑलरेडी इसकी हाउसिंग में डाल चुके हैं और उसके पीछे हमने दो सिम लगा करके सर्क्लिप लगा दी है। अब हम डालेंगे इसकी फाइनल रिडक्शन पिनियन शाफ्ट।
शाफ्ट को केसिंग में डालने के बाद हम इसके टॉप में जो बेरिंग लगी है उसका आउटर रेस इसके ऊपर लगा देंगे और रिक्वायर्ड सिम यानी एक्सेल फ्लोट मेंटेन करने के लिए इसमें सिम ऐड करेंगे। उसके बाद में हम इसका सर्कलिप लगा देंगे और इस शाफ्ट का जो एक्सेल फ्लोट रखा जाता है वो पॉइंट जीरो फाइव से पॉइंट वन जीरो एम एम के बीच में रखा जाता है, यानी दो थाउ से चार थाउ के बीच में हम इसका एक्सेल फ्लोट मेंटेन कर लेते हैं सिम की मदद से। और फाइनल रिडक्शन पिनियन शाफ्ट के ऊपर में जो बेरिंग लगी हैं दोनों, उसका नंबर है तैंतीस दो सौ आठ, जो कि टेपर रोलर बेरिंग है। इनकी क्वांटिटी दो रहती है। फाइनल रिडक्शन पिनियन शाफ्ट लगाने के बाद में हम इसको पलट लेते हैं, यानी जो हिस्सा बॉटम में था उसको टॉप में कर लिया गया है। अब इसका डिस्टेंस पीस डाल दिया जाएगा और डिस्टेंस पीस डालने के बाद में इस गियर की इसमें की लगा दी जाएगी। उसके बाद में गियर को इंसर्ट कर देंगे इसमें। फाइनल रिडक्शन पिनियन शाफ्ट के ऊपर में जो हम गियर इंसर्ट करेंगे वो होगा सेकेंड स्टेज का, और गियर का जो प्लेन वाला हिस्सा है वो टॉप साइड में रहेगा तथा उभरा वाला हिस्सा बॉटम साइड में रहेगा, यानी उभरा वाला जो हिस्सा है वो बेरिंग के साइड में रहेगा। और इसका गियर इंसर्ट करने के तीन माध्यम हैं। एक तो इसको थोड़ा सा हम हीट देंगे, यानी ऑयल में गर्म कर लें लगभग 130 डिग्री तक, तो इसके बाद में ये इजी इंसर्ट हो जाता है। अदरवाइज़ अगर प्रेस मशीन है तो उसकी सहायता से इसको प्रेस कर सकते हैं और इन इमरजेंसी हैमर के माध्यम से भी इसको इंसर्ट कर सकते हैं। शाफ्ट के ऊपर पूरा गियर इंसर्ट होने के बाद में इसके टॉप में सर्कल के लिए ग्रुप दिया है, उसमें हम सर्कल लगा करके इसको लॉक कर देते हैं। और इसी के साथ हमारा फाइनल रिडक्शन पिनियन शाफ्ट पूर्णतः इंस्टॉल हो चुका है। अब चलते हैं सेकेंड स्टेज पिनियन शाफ्ट डाल लेते हैं। सेकेंड स्टेज पिनियन शाफ्ट जो पुराना लगा हुआ था उसके तीर डैमेज हुए थे, इसलिए हम इस पिनियन शाफ्ट को नया डाल रहे हैं और इसकी दोनों बेरिंग भी हम रिप्लेसमेंट कर रहे हैं। सेकेंड रिडक्शन पिनियन शाफ्ट में जो बेरिंग लगती है वो बत्तीस डबल जीरो चार की एक बेरिंग लगती है तथा बत्तीस दो सौ पाँच की एक बेरिंग लगती है। जैसा कि आप देख सकते हैं पुराना पिनियन शाफ्ट के तीर डैमेज हैं और इसका की निकाल करके हम नए वाले पिनियन शाफ्ट में इंसर्ट कर लेते हैं। उसके बाद पिनियन को हम हाउसिंग में, गियर बॉक्स की हाउसिंग में इंसर्ट करेंगे। पिनियन को हाउसिंग में इंसर्ट करते समय हम इसके व्हील को इस की से मैच करा देंगे। जैसा कि आप देख रहे हैं इसका प्लेन वाला हिस्सा पिनियन साइड में रहेगा और ऊपरा वाला हिस्सा इसका बाहर साइड में रहेगा। सेकेंड स्टेज का पिनियन इंसर्ट हो चुका है। उसके बाद में हमने बेरिंग का आउटर रेस व लॉक लगा दिया है। अब चलते हैं अपोजिट साइड में। इस साइड में हमने व्हील ऑलरेडी पड़ चुका है और उसके बाद में हम इसका बेरिंग लगा रहे हैं। बेरिंग लगाने के बाद में हम इसका आउटर रेस लगा करके इसको लॉक कर देंगे। साथ ही हम इसका एक्सेल फ्लोट चेक कर लेंगे। अगर सिम की रिक्वायरमेंट है तो इसमें सिम भी ऐड करेंगे।
Geared motor की असेंबली एक सीक्वेंस में होती है, इसलिए इसमें सबसे पहले डाला जाता है फाइनल रिडक्शन पिनियन शाफ्ट और फिर उसके ऊपर, उसी शाफ्ट के ऊपर में जो व्हील डालते हैं वो सेकेंड स्टेज का होता है। और उसके बाद में हम सेकेंड स्टेज पिनियन डालते हैं, फिर उसके ऊपर में हम माउंट करते हैं फ़र्स्ट स्टेज का व्हील। जैसा कि दोस्तों दोनों हमारी पिनियन शाफ्ट इंसर्ट हो चुकी हैं, अब हम लगाएंगे इसके आउटपुट शाफ्ट में जो बेयरिंग लगता है उसका आउटर रेस और उसको सर्क्लिप के माध्यम से लॉक कर देंगे, जैसा कि आप देख सकते हैं। और इनपुट साइड का कार्य समाप्त हो चुका है। अब इसके फेस पे हमने लगा दिया है, जैसा कि आप देख सकते हैं लॉकटाइट 596 जो कि गैस्केट सीलेंट का काम करता है और इसका इनपुट एडाप्टर ऑलरेडी असेंबल्ड रखा हुआ है। और यही है गैस्केट सीलेंट 596। और इनपुट एडाप्टर के जो माउंटिंग बोल्ट हैं उसके ऊपर में हम जो लॉकटाइट यूज़ करेंगे वो लॉकटाइट यूज़ करेंगे थ्रेड लॉक, और जिसका नंबर है 270। जैसा कि दोस्तों इस गियर बॉक्स का जो इनपुट शाफ्ट है वो हॉलो शाफ्ट है और इसके ऊपर जो इलेक्ट्रिकल मोटर लगेगी वो इसी हाउसिंग पे माउंट होगी, यानी इनपुट एडाप्टर के ऊपर ही माउंट होगी, इसलिए इसके बोल्ट जो हैं प्रॉपर टाइट होने चाहिए, इसीलिए इसमें थ्रेड लॉक का यूज़ किया जाता है। और इनपुट हॉलो शाफ्ट पे जो बेरिंग लगी है वो लगी है साठ ग्यारह सी थ्री क्लेंस की और तिरसठ जीरो आठ आर एस। और जो ऑयल सील लगा रहे हैं उसका नंबर है पचपन इंटू अस्सी इंटू आठ एम एम। गियर बॉक्स का अप साइड डाउन कर दिया गया है। अब चलते हैं इसका आउटपुट शाफ्ट डालते हैं। जैसा कि इसका आउटर रेस ऑलरेडी हाउसिंग में फिट है। इस गियर बॉक्स में आउटपुट शाफ्ट डालते समय थोड़ी दिक्कत होती है, इसलिए जब आउटपुट शाफ्ट हम हाउसिंग में इंसर्ट करते हैं उस समय आउटपुट शाफ्ट को हम थोड़ा सा सामने लगी बेरिंग की तरफ बैंड कर लेते हैं और इजी इंसर्ट हो जाता है। और इसके आउटपुट शाफ्ट पे जो बेरिंग लगी है वो लगी है तैंतीस दो सौ दस एक नंबर और बत्तीस दो सौ तेरह क्वांटिटी एक नंबर है। जो टॉप वाली बेरिंग है यही है बत्तीस दो सौ तेरह और बॉटम में जो बेरिंग गई है वो तैंतीस दो सौ दस है। जैसा कि दोस्तों आउटपुट शाफ्ट अपनी जगह पे आ गई है। अब इसके हाउसिंग के ऊपर में हम लॉकटाइट गैस्केट सीलेंट लगा देंगे। उसके बाद में हम इसकी कवर प्लेट में तीन चार बोल्ट लगा करके ही टाइट कर लेंगे और इसका एक्सेल फ्लोट चेक कर लेंगे। उसके बाद हम इसको फाइनल टाइट करेंगे। इसके आउटपुट शाफ्ट का जो एक्सेल फ्लोट होना चाहिए वो होना चाहिए 0.05 mm से 0.10 mm के बीच में, यानी दो थाउ से चार थाउ के बीच में होना चाहिए। चलिए डायल गेज लगा करके चेक करते हैं। डायल गेज लग गया है और देखते हैं इसका एक्सेल फ्लोट जो मिल रहा है वो मिल रहा है 0.075 mm, यानी लगभग तीन थाउ के आसपास में, जो कि विद इन लिमिट है। अगर ये एक्सेल फ्लोट रिकमेंडेड लिमिट से कम या ज़्यादा होता तो इसके आउटपुट शाफ्ट का जो बेयरिंग का आउटर रेस है उसके पीछे में हम सिम रिमूव या ऐड करके इसको एडजस्ट कर सकते थे।
आउटपुट शाफ्ट का ऑयल सील लग चुका है, जिसका नंबर है पैंसठ इंटू नब्बे इंटू दस एम एम। दोस्तों Gearbox असेंबली का कार्य समाप्त हो चुका है। वीडियो को हम यहीं पे विराम देते हैं। और Gearbox की असेंबली का ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके अवश्य बताएँ। अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं और अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया सब्सक्राइब कर बेल आइकन अवश्य दबा दें ताकि हमारे वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको समय पर मिलते रहें। वीडियो में अंत तक हमारे साथ बने रहने के लिए धन्यवाद। Thank you for watching. जय हिंद।